दोस्तों, अगर आप kreditbee से लोन लिए हैं और आपका ऑटो डेबिट फेल हो चुका है तो आपको मैनुअली पे करना पड़ेगा। मैनुअली पे करने के लिए सिंपली अपने फ़ोन में kreditbee एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। सिंपली यहाँ पे आपका पेमेंट हिस्ट्री बताएगा कि कितना पेमेंट आपका पेंडिंग है और कितना आप पे कर चुके हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अगर आप ऑफ़र देखना चाहते हैं कि आपके नाम पे अभी कुछ ऑफ़र चल रहा है या फिर नहीं है, तो आप सिंपली यहाँ पे होम पे क्लिक करेंगे। होम ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बताया जाएगा कि अगर आपके नाम पे ऑफ़र होगा कुछ लोन का या फिर कुछ और भी ऑफ़र होगा तो आपको यहाँ पे बताया जाएगा। जैसे कि मैं इस पे क्लिक कर चुका हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे दस हज़ार, अट्ठासी हज़ार, नब्बे हज़ार दिखा रहा, लेकिन यहाँ पे लॉक है। ये लॉक है मतलब मेरे नाम पे अभी अवेलेबल नहीं है। जब भी अवेलेबल हो जाएगा ये अनलॉक हो जाएगा और मैं इसे उठा सकता हूँ, ले सकता हूँ। जो भी आपका ड्यू बिल है उसे पेमेंट करने के लिए सिंपली आप यहाँ पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी पेमेंट का हिस्ट्री होगा वो आपको यहाँ पे बताया जाएगा और इसके बाद यहाँ पे पे नाउ का भी ऑप्शन आएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ड्यू डेट क्या है और कितना बिल आपका अभी पेमेंट करना है, सब कुछ आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। अगर व्यू डिटेल्स पे क्लिक करते हैं, जैसे ही आप व्यू डिटेल्स पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे और भी आपके लोन के बारे में जानकारी मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इंटरेस्ट ड्यू या फिर रीपेबल जो भी यहाँ पे लगेगा, आप कितना लिए हैं, कितना पे करना पड़ रहा है, कितना इंटरेस्ट जा रहा है, सब कुछ आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। चलिए मैं यहाँ से कंटिन्यू कर देता हूँ। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे मुझे पे करना है, तो पे करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे पे now option पे क्लिक कर देना है। पे now option पे क्लिक करेंगे, फिर से आपको यहाँ पे पेमेंट मेथड सिलेक्ट करना पड़ेगा, जिससे आप पे करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है, UPI, debit card, net banking या फिर वॉलेट। जिससे भी आप पे करना चाहते हैं उससे आप आसानी से पे कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे यूपीआई से पेमेंट करने वाला हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे पेमेंट विथ यूपीआई पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे अपना यूपीआई आईडी भी डाल सकते हैं या फिर नीचे दिए गए ऑप्शन में से किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर व्यू ऑल यूपीआई ऐप पे क्लिक करके आप यहाँ पे जो भी जिससे भी आप पे करना चाहते हैं उससे आप आसानी से पे कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे पेटीएम पे क्लिक कर देता हूँ। पेटीएम पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ फिर से इस तरह का इंटरफेस आपके मोबाइल स्क्रीन पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे सिंपली अपना बैंक सिलेक्ट करेंगे, जिस भी बैंक में आपका अमाउंट होगा उस बैंक को आपको सिलेक्ट कर लेना है।
जैसे कि मैं इसी से पे करने वाला हूं क्योंकि मेरा बैलेंस इसी बैंक में है। नीचे पे का ऑप्शन मिल रहा है, सिंपली आपको पे ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे जो भी आपका यूपीआई का पिन होगा वो आप यहाँ पे फिल करेंगे, ओके करेंगे। ओके करने के बाद आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसे कि थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, आप यहाँ पे देख पाएंगे पेड सक्सेसफुली हो चुका है और पेमेंट हो चुका है। फिर से आप कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आपके मोबाइल स्क्रीन पे, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अगर आप यहाँ पे और भी पेमेंट करना चाहते हैं, जैसे कि नेक्स्ट मंथ का करना चाहते हैं, अगले महीने का, तो भी आप कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ से ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद और कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा आपके मोबाइल स्क्रीन पे। थोड़ा सा मैं वेट कर लेता हूँ। वेट करने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे होम पेज पे आ चुका है डायरेक्टली। और अगर आप और भी पेमेंट करना चाहते हैं अगले महीने का, तो सिंपली दोबारा से आपको पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करना है। पेमेंट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपका पेमेंट कितना बाकी है सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगर आप चाहें full payment करना है तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करेंगे नीचे वाले पे, और यहाँ पे लिखा भी है full payment, और पे नाउ पे क्लिक करके आप full payment भी कर सकते हैं एक साथ।